दोस्तों फाइनली एक्सिस बैंक ने अमेरिकन एक्सप्रेक्स के साथ मिलकर एक्सिस बैंक Mx Prelude क्रेड कार्ड लॉंच कर दिया है दोस्तों ये क्रेड कार्ड पहले से देखने में लुक में बहुत ही अच्छा और Benefit में आपको ज्यादा मिलने वाले हैं तो फ्रेंट्स आज इस स्थीडियो में आपको बताऊगा कि इस कार्ड पर आपको कहा का Benefit मिलने वाले क्या Iligibility Criteria है क्या फीस और चार्जिस आपको इस credit card के लिए प्पे करने पढ़ेंगे और आप कैसे इस credit card को apply कर सकते हो और कैसे आप इस credit card को lifetime free भी कर सकते हो तो friends अब देरी ने करते हैं वी वीडियो स्टार्ट कर लेते और जान लेते हैं इस credit card के detail के बारे में दोस्तो XC Bank ने जो XC Max Prelude credit card launch किया आप जैसे इस credit card को activate करते हो यानि कि आप इसकी joining fees pay करते हो और 30 दिन के अंदर आप first transaction कर लेते हो तो आपको 12,500 rewards points मिल जाते हैं और इन्हें आप multi balance vouchers में redeem कर सकते हो और इनकी value होती है आपकी 5000 रुपिये लेकिन सरती है कि आप इन्हें एक साथ redeem नहीं कर सकते हो आप इन्हें दो बारी में redeem कर सकते हो यानि कि आप die 1000, die 1000 के दो vouchers में redeem कर सकते हो और दोस्तों अगर आपको एक credit card lifetime free offer में मिलता है तो आपको शिरिप 6,250 ये 0,800 points मिलेगे जिनकी value होती है आपकी 2500 रुपिये और दोस्तों अगर बात करें इस credit card के milestone benefit की अगर आप इस credit card से एक साल के अंदर डाइलाग रुपिये तक spend कर लेते हो तो आपको double value वाले A08 points मिल जाते हैं जिनें आप multi branch vouchers में redeem कर सकते हो दोस्तों अगर बात करें इस credit card की annual fees की जो आपको 1500 रुपिये पे करने पड़ते हैं लेकिन अगर आप इस credit card से एक साल के अंदर डाइलाग रुपिये तक spend कर लेते हो तो आपकी annual fees माप हो जाती है लेकिन उसमें आपकी rent और wallet transaction नहीं होनी चाहिए और दोस्तों इस credit card पर आपको per quarter year 2 complimentary domestic launch SS भी मिल जाता है और एक साल में आपको 8 complimentary domestic launch SS मिल जाते है और दोस्तों अगर बात करें इस credit card के reverse points की अगर आप इस credit card से domestic या international transaction करते हो तो आपको 200 रुपिये के spend पर 10 reverse points मिल जाते हैं और एक reverse points की value होती है 20 पैसा इस credit card पर आपको 1% का fuel surchargeware भी मिल जाता है सरत यह है कि आपकी transaction 400 रुपिये से लेकर 4000 रुपिये के बीच होनी चाहिए और आप एक statement cycle पर स्रिफ 400 रुपिये का benefit ले सकते हो dining delights में आप 1000 रुपिये तक का OOP मिल जाता है वो आपको easy diner sir restaurant पर मिलता है इस credit card पर आपको purchase production plan मिल जाता है एक लाग रुपिये तक का और credit seal मिल जाती है एक लाँ रुपिये तक loss travel documents कवर मिलता आपको 300 US डोलर तक delay of check in baggage कवर मिलता आपको 300 US डोलर तक और loss of check in baggage कवर मिलता आपको 500 डोलर तक दोस्तों यह credit card आपको 1500 रुपे की joining piece और 1500 रुपे की annual piece के साथ मिलता है लेकिन आप जैसे credit card को activate करते हो joining piece पे करते हो तो आपको 5000 रुपे की value वाले age rewards points मिल जाते हैं और अगर एक साल के अंदर आप 50000 रुपे तक annual spend कर लेते हो तो आपकी annual piece भी वे ओप हो जाती है दोस्तों आप बात कर लेते हैं इसी credit card के लिए क्या eligibility criteria रखा गया है दोस्तों अगर बात करें आपकी age की तो आपकी age 18 साल से लेकर 70 साल के बीच होनी चाहिए और आपकी annual income 60000 रुपे होनी चाहिए दोस्तों आप बात कर लेते हैं आप इस credit card को कैसे apply कर सकते हो तो फ्रेंस इस credit card को apply करने का link आपको description में दे दूँगा आप उस link पर जाकर इस credit card के लिए बहुत ही आसानी से apply कर सकते हो तो फ्रेंस यह था जो access bank का max previous credit card है उसका पूरा detail review तो फ्रेंस मुझे उम्मीद है कि वीडियो में दीजानकारी आपके काम आएगी वीडियो आपके लिए बहुत ही अलपुल रहेगी और दोस्तों अगर वीडियो में दीजानकारी आपको जरासी भी अलपुल लगे तो वीडियो को प्यारा सा like जरूर कर देना और चैनल पर फर्स टाइम आए थे तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना जिससे कि हमारे आने वाले नेक्स वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके